अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, drama से Adawat के नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे मारी जो कि उम्मीद से है, जिसकी वजह से यहाँ पर बेबी और वहाँ पर अरीबा तो जल भुन जाती हैं। ऐसे में वो तावीज़ों के चक्कर में पड़ी हैं कि जैसे कैसे करके मुझे औलाद हो जाए। हालांकि डॉक्टर ने उसे साफ जवाब दे दिया, मगर ये सब सुनकर भी उसे अकल ना आई कि मैं अपने करतूत क्यों ना ठीक कर लूं। अब तावीज़ ले तो आई है, बस उसकी कोशिश है कि ये तावीज़ चल जाएं। सबसे पहले तो इसमें नूर का बंदोबस्त करूंगी। फिर एक दिन नूर बैठी डॉल से खेल रही थी, अरीबा डॉल तो उसके हाथ से छीन कर फेंक देती हैं। कितनी बार तुम्हें कहा है डॉल से मत खेला करो, तुम्हें बात समझ में नहीं आती क्या? तो उसी वक्त रेहान की वालदा का इस कमरे से गुजर हुआ तो वो फौरन अंदर चली जाती हैं, फौरन से नूर को संभालती हैं। चुप कर जाओ अरीबा, तुम हद से ज्यादा ही आगे बढ़ गई हो। अब ये सास क्या कहती है, अरीबा ने तो अपनी सास को उंगली दिखा दी, बस अब मुझे रेहान को बताने की धमकी मत दें, वरना खुलकर खेलना भी मुझे आता है। अब इस खेल का खेलना उसका इशारा तो सिर्फ और सिर्फ मारे की तरफ ही है कि अगर उन्होंने रेहान से मेरे मुतल्लिक कुछ कहा तो मैं उनकी बेटी की जिंदगी बर्बाद कर दूंगी। और वैसे भी वो वीडियो भी ले ही चुकी है। जबकि दूसरी जानिब अरीबा जो एक्सपेक्ट तो कर गई, मगर बेबी अब उसे बहुत ज्यादा टफ टाइम देती है। उसके साथ जलन अलग से है और यहाँ पर अपने शोहर के कारनामे सुनती है तो जलती अलग से है, क्योंकि अपना चैन और सुकून तो वो खुद बर्बाद कर चुकी है। क्योंकि अज़ियत के एम्प्लॉय के जिम्मे लगा दी उसने अपने शोहर की खबर, जो कि पल पल उसे बताता है और बल्कि मिर्च मसाले लगा कर बताएगा, क्योंकि उसे तो इनाम की ही लालच है। अब माँ की आवाज देकर चिल्लाते हुए आ गई। अरीबा तो फौरन से उठ खड़ी हुई कि क्या हुआ है बेबी बाजी, मगर उसे तो आगे से दफा ही कर देती है, तुम दफा हो जाओ यहाँ से। अब मजबूरन मारे को यहाँ से जाना पड़ा, मगर जाते जाते वो पीछे मुड़कर भी देखती है इस बेबी को, तो बेबी चिल्लाते हुए अपनी माँ को कहती है आज फैसला होके ही रहेगा। माँ ने पूछा कैसा फैसला, तो उसने कह दिया तलाक लेगी आपकी बेबी। अब यही माँ इसे समझाएगी, बेबी तुम पागल तो नहीं हो गई, ये क्या बात कर रही हो, इस बेबी को बस अपने करतूत नजर नहीं आएंगे। ऐसे दिन ब दिन ये बेबी और भी चिड़चिड़ी होती गई। उसके बच्चों को भी यही मारे ही देखती है, वही उनसे प्यार से मोहब्बत से बात करती हैं और बच्चे अपनी मुमानी से भी काफी ज्यादा अटैच हो चुके हैं। और तो और ये बेबी अब तो माँ को भी नहीं छोड़ती। माँ ने आखिर कह दिया अरे तुमसे तो दिन ब दिन बात करना ही मुश्किल होता जा रहा है। और इसी बेबी का ही हसद आखिरकार निकलेगा और वहां पर इस अरीबा का, तभी तो बिल आखिर सारी हकीकत सामने आ ही जाएगी, क्योंकि वहां पर रिहान भी अपनी बहन मारे को इस फहद के हाथों ब्लैकमेल होता हुआ नहीं देखेगा। तभी तो वो चाहता है कि ये मामला मैं पुलिस के हाथ ही दे दूं। मगर ये अलग बात है, अरीबा तो अपनी चाल ही चलेगी, क्योंकि उसे दोस्तों को हाथ में करना जो आता है।